बुज और लकाडिया को आपस में जोडने वाली एक उच्चिक शमता वाली साथ सो पैसिट कीवी पारेशन प्रनाली के साथ भुज दो में साथ सो पैसिट बटा चार सो बटा दो सो बीस कीवी नए सबस्टेशन की स्थापना और कच्च क्षेत्र में 2000 मेगावाट की परिकल्पित पवन और सौर क्षमता से विद्यूत के एकी करण और प्रवा की योजना बनाए गई है पावर ग्रिड भुज ट्रांस्मिशन लिमिटेड पावर ग्रिड कॉर्परेशन अफ इंडिया लिमिटेड की सहायक कमपनी ने भुज पुलिंग स्टेशन से लकाडिया पुलिंग स्टेशन तक 765 कीवी डबल सर्किट ट्रांस्मिशन लाइन के पुनर गठन के साथ-साथ 765 बटा 400 बटा 220 कीवी G.I.S. भुज 2 सबस्टेशन का निर्मान किया है जिससे की भुज 2 से लकाडिया तक 765 कीवी डबल सर्किट ट्रांस्मिशन लाइन के साथ-साथ भुज पुलिंग स्टेशन से भुज 2 सबस्टेशन तक 765 कीवी डबल सर्किट ट्रांस्मिशन लाइन की स्थापना की जा सके इससे भुज 2 पुलिंग स्टेशन के आसपास परिकल्पित विभिन नवी करणिय उर्जा परियोजनाओं के लिए एक मजबूत कनेक्टिविटी उपलब्ध होगी भुज 2 सबस्टेशन कच जिले के नखतराना तालुका के गाव जडोदर कोटडा में स्थित है 765 केवी डबल सर्किट ट्रांस्मिशन लाइन की लंबाई 106 किलोमेटर है और 5000 MVA की परिवर्तन ख्षमता वाले सबस्टेशन का निर्मान लगभग 20 हेक्टर क्षित्र में किया गया है परियोजना की कुल लागत 1182 करोड रुपे है परियोजना का प्रथम चरण जून 22 में पूरा किया गया है झीमें की वाले सरी प्रण जून 22 रसे वाले सकता है